ओके, अब हम चैप्टर फोर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। फोर्टीन छोटा ही चैप्टर है। देखो अब यहाँ पे क्या हो गया, अब कैथरीन अपने लाइफ में बिजी होने लगी, कैथरीन वॉज कैथरीन ठीक होने लगी, लाइफ टाइम्स रिपीट होने लगी। क्या मास्टर्स डॉक्टर वाई वाइस को क्वेश्चन था, क्या मास्टर्स मुझे और कुछ बताना चाहते हैं, मैं कैसे कंटिन्यू करूँ कैथरीन के साथ कम्युनिकेशन करना। डॉक्टर वाइस बोलते हैं कि अगर अगर अभी तक को मैं मेरी कोई और क्लाइंट होती तो मैं अभी तक अ, जो थेरेपिस्ट रिलेशनशिप ख़त्म कर देता था, बिकॉज काफ़ी हीलिंग हो गई है। बट कैथरीन के साथ मैं कंटिन्यू करना चाहता था बिकॉज मैं चाहता था कि मुझे और गाइडेंस मिले मास्टर्स से। पाँच महीने बीत गए, कैथरीन अपना ट्रीटमेंट बहुत इंप्रूव हो गया, फियर एंजाइटी एकदम कम हो गई। उसने दूसरे मैन को भी डेट करना स्टार्ट कर दिया, ऑल्दो स्टुअर्ट अभी भी पिक्चर में था। सेशन शुरू हुआ। अच्छा, सेशन से पहले कैथरीन को एक थोड़ा अ, एक रेकरिंग ड्रीम आ रहा था रिलीजियस सैक्रिफाइस का किसी तरह का, जिसमें स्नेक्स थे। सॉरी सॉरी एक पिट में स्नेक्स थे, पिट में स्नेक्स थे और कैथरीन कैथरीन को ये समझ में आ रहा था कि उसको और लोगों को भी उस पिट में डाला जा रहा था। वो ट्राई कर रही थी उस पिट से बाहर आने का, बट वो नहीं आ पा रही थी। ठीक है, ये सब चीज़ें कैथरीन को समझ में आ रही थी। सेशन स्टार्ट हुआ तो वो वही सारी चीज़ें निकल के आ रही थी। वो मतलब उसको समझ में आ रहा था सैक्रिफाइसेस दिए जाते थे, एनिमल सैक्रिफाइसेस, और ब्लड फॉर वो जो इजिप्शियन लाइफ टाइम लाइफ टाइम का, और ब्लड उन सैक्रिफाइसेस एनिमल्स का white runs from a white stand into a basin, into a mouth of a serpent. Men wear small gold hats, वो उस लाइफ टाइम का। फिर आ रहा था कि मास्टर्स बता रहे हैं कि चेंज और ग्रोथ डिफरेंट प्लेन्स में होती है। एक प्लेन ऑफ अवेयरनेस है, एक प्लेन ऑफ ट्रांजिशन है। हम एक लाइफ से आते हैं, एक लाइफ में आते हैं, we come from one life and then अगर लेसन कंप्लीट होते हैं तो हम अलग डायमेंशन अंदर दूसरे लाइफ में मूव करते हैं। हमको सही सही समझना पड़ेगा, अगर हम नहीं समझ पाएंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते। हमको रिपीट करना पड़ेगा लेसन, क्योंकि हम सम, सीखते नहीं हैं। हमें सब तरह तरफ से सिचुएशन को समझना पड़ेगा। We must know the side of wanting but also to give. मतलब हमको ये भी समझना पड़ेगा कि हमको चाहिए, हाँ हाँ, और हमको ये भी समझना पड़ेगा हमको देना है। सब तरह से हमको इवॉल्व होना पड़ेगा। There is so much to know. मतलब आपने एक तरफ से ये भी जैसे सेक्सुअल क्रेविंग भी समझनी पड़ेगी एंड कैसे उस सेक्सुअल क्रेविंग से मुक्त होए, वो दोनों तरफ से आपको लाइफ को समझना पड़ेगा, तभी तो होलिस्टिक एक्सपीरियंस आएगा ना। अगर हमको सिर्फ ये पता है कि सेक्सुअल डिज़ायर नहीं है, है ही नहीं, तो हमको ये नहीं पता कि सेक्सुअल डिज़ायर जब होता है तब क्या फीलिंग होती है। तो हमको लाइफ को हर तरह से, तो इसलिए लाइफ में बहुत मेरा जितना अंडरस्टैंडिंग हो रहा है कि सारे एक्सपीरियंसेस इंपॉर्टेंट हैं। जो हमारे फेलियर्स हैं, जो हमारे हमने कई लाइफ में मिस्टेक्स की है, वो भी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो एक्सपीरियंस भी, भी ज़रूरी थे।
बट अब हमको सही डायरेक्शन में काम करना है ताकि हम एक वेल राउंडेड होलिस्टिक, देखो एक एक इंसान है जिसने सब सक्सेस ही सक्सेस देखी है, उसके अंदर डेप्थ नहीं होगी, लेकिन एक इंसान है जिसने फेलियर देखा है, खूब बार वो फेल हुआ है और वो सक्सीड भी बहुत हुआ है, उसके अंदर की जो डेप्थ है ना वो अलग डेप्थ रहेगी, ठीक है। जो सिर्फ सक्सेस हुआ है उसके अंदर एरोगेंस मिलेगी, और जो खूब फेलियर्स देख के सक्सेस हुआ है उसके अंदर आपको एक ह्यूमिलिटी मिलेगी, कंपैशन मिलेगा। तो हमको हर तरह, तो हमारे जो लाइफ में सफरिंग्स भी है ना, उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, अपने हमारे अंदर वो डेप्थ लाने के लिए। तभी तो हम मतलब एक चीज़ देख, एक सिनेरियो देखोगे तभी तो दूसरे सिनेरियो को अप्रिशिएट कर पाओगे, दुख देखोगे तभी तो तभी तो सुख को अप्रिशिएट कर पाएंगे हम लोग, ठीक है। अच्छा, फिर कैथरीन रुकी और एक पोएट मास्टर के वॉइस आई। अब पोएट मास्टर ने देखो क्या बोला, अब what we tell you is for now, you must now learn through your intuition. Poet master ने बोला कि मैंने हमने जितना बताना था बता दिया, अब आपको अपने इंट्यूशन से सीखना पड़ेगा। तो डॉक्टर वाइस को ये समझ में आ गया, उनको इंटरप्रिटेट हो गया कि अब कोई और रेवलेशंस नहीं होंगे कैथरीन की हिप्नोसिस में, और ऐसा ही एक्चुअली हुआ। ये लास्ट सेशन था जिसमें कैथरीन के थ्रू कुछ इन्फॉर्मेशन आई, उसके बाद कोई फर्दर सेशंस नहीं होंगे। कैथरीन का क्योर कंप्लीट हो गया एंड मैंने ये सीख लिया, जितना मेरे को रिग्रेशन के थ्रू जितना सीखना था वो मैंने सीख लिया। उसके आगे जो फ्यूचर है वो मुझे खुद के इंट्यूशन से सीखना पड़ेगा। ये था चैप्टर थर्टीन। इसके बाद कैथरीन के साथ में कोई अलग से एक्सपीरियंसेस और सेशंस नहीं हुए, बट ये सॉरी ये था चैप्टर फोर्टीन। अब चैप्टर फिफ्टीन और सिक्सटीन बचा है और एपिलॉग है छोटा सा, वो मैं ट्राई करूँगा नेक्स्ट वीडियो में एक ही चैप्टर में मैं फिफ्टीन सिक्सटीन एपिलॉग कवर कर दूँ, ठीक है, क्योंकि सेशंस अब तक हो चुके हैं, जितनी लर्निंग्स डॉक्टर वाइस को मिलनी चाहिए मिलनी चाहिए थी कैथरीन के साथ में एक्सपीरियंसेस, वो हो गया है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं।